भारत के सबसे रोमांचक गेमिंग प्लेटफॉर्म WinZO पर हैं 70 से भी ज्यादा गेम्स। तो खेलो अपने मनपसंद गेम्स और रोज जीतो करोड़ों के इनाम। Download now from WinzoGames dot com.
Game में वित्तीय जोखिम शामिल है और इसकी आदत लग सकती है। जिम्मेदारी और अपनी जोखिम पर खेलें।
नमस्कार, मैं हूं शिवेंद्र श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं UP Tak. UP Tak की इस खास सीरीज में हम बताते हैं एक ऐसी चर्चित हस्ती के बारे में जो कि अपराध की दुनिया में सालों साल से चर्चित है। कैसे उसने अपराध की दुनिया में कदम रखा और कैसे राजनीति में नाम चमकाया या फिर क्या है उसके हाल, इस सब के बारे में बताते हैं। हम आज बात कर रहे हैं एक ऐसे शख्स के बारे में जिसका चेला यानी शिष्य एक ऐसा अपराधी था जिस जो भारत का नंबर वन अपराधी है। हम बात कर रहे हैं दाऊद इब्राहिम की। दाऊद इब्राहिम जिसका चेला था, जिसने अपराध करना जिस शख्स के अंडर में सीखा। हम ऐसे शख्स की बात कर रहे हैं जिसने अदालत में गुहार लगाई कि उसकी जान को खतरा है, इसलिए उसको बुलेट प्रूफ जैकेट दिया जाए। हम बात कर रहे हैं एक ऐसे शख्स की जिसने पहली बार मुंबई में ए के फोर्टी सेवन से हत्याएं की। हम बात कर रहे हैं एक ऐसे शख्स की जिसने बदला लेने के लिए कड़ी सुरक्षा के बीच अस्पताल में घुसकर दस लोगों को मौत के घाट उतार दिया, जिसके सर पे पचास से ज्यादा हत्या के मुकदमे हैं और जेल के भीतर से भी उसका साम्राज्य चलता है। हम बात कर रहे हैं पूर्वांचल के mafia don या उत्तर प्रदेश के सबसे बड़े डॉन subhash ठाकुर उर्फ बाबा की। ये वही subhash ठाकुर उर्फ बाबा है जिसने अपने वक्त में आतंक का ऐसा साम्राज्य इकट्ठा किया कि आज भी बड़े-बड़े माफिया उससे पंगा लेने से डरते हैं, चाहे फिर बात वो mukhtar ansari की हो, Atique Ahmed की हो या फिर कोई और बड़े अपराधी की बात हो। यहां तक कि मुन्ना बजरंगी मरने से पहले जेल के भीतर उसी की शरण में रह रहा था। वो subhash ठाकुर आज की तारीख में उत्तर प्रदेश की सेंट्रल जेल fatehgarh में बंद है, लेकिन जेल के भीतर से भी उसका साम्राज्य चलता है। लखनऊ से लेकर के दिल्ली और दिल्ली से लेकर मुंबई तक, यहां तक कि विदेशों तक उसके नेटवर्क के लोग आज भी काम करते हैं, जबकि उसको पहले फांसी की सजा मिली और उसको बदल करके उम्र कैद में तब्दील कर दिया गया। तब से वो जेल के भीतर ही रहता है। एक बार उसका तबादला कर दिया गया दूसरी जेल में, वहां उसने हंगामा कर दिया। अदालत से गुहार लगाई कि अगर उसकी जान को कोई खतरा हुआ तो उसे इस बात की इजाजत दी जाए कि वो बुलेट प्रूफ पहन सके। बाकायदा अदालत में उसके लिए अर्जी भी लगाई गई। हालांकि उसको बाद में वापस fatehgarh जेल में भेज दिया गया और तब से अब तक वो fatehgarh जेल में ही बंद है। उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल से ताल्लुक रखने वाला subhash ठाकुर भले ही जेल के भीतर है, भले ही उसने अपराध का रास्ता यूपी से शुरू नहीं किया, लेकिन उसका दबदबा पूर्वांचल के हर इलाके में है। सिर्फ पूर्वांचल ही नहीं बल्कि मुंबई और दूसरे देशों में भी subhash thakur की तूती बोलती है और जेल के भीतर रहते हुए भी उसका रसूख इतना है कि अगर पूर्वांचल में किसी भी तरीके की कोई एक्टिविटी होती है तो बगैर subhash thakur की जानकारी के नहीं हो सकती। यहाँ तक कि चुनाव में भी उसका अच्छा खासा दबदबा रहता है। अगर किसी कैंडिडेट को जीतना है या जोरदार इलेक्शन लड़ना है तो subhash thakur से सहमति लेनी उसके लिए बेहद ज़रूरी है। यहाँ तक कि जेल के भीतर रहते हुए भी जो बड़े खूंखार अपराधी जेल के भीतर बंद हैं, वो भी चाहते हैं कि subhash thakur का आशीर्वाद उसको मिले। इसीलिए मुन्ना बजरंगी की मौत होने से पहले वो subhash thakur के बैरक में ही जाना चाहता था। उसके बाद जिस शख्स के ऊपर, राठी के ऊपर आरोप लगा मुन्ना बजरंगी की हत्या का, वो भी चाहता था कि वो subhash thakur के शरण में रहे, जिससे उसकी जान को कोई खतरा ना हो। subhash thakur अब बाबा के भेष में सफ़ेद बाल और सफ़ेद कपड़ों के साथ fatehgarh जेल में रहता है, लेकिन हमेशा से वो ऐसा ही नहीं था। ये बात है सत्तर के दशक की, जब पूर्वांचल से सत्रह साल की उम्र में subhash thakur मुंबई पहुंचा। मुंबई जाने के पीछे का मकसद अपराध की दुनिया में जाना नहीं था, लेकिन छोटी मोटी नौकरी और काम करते हुए subhash thakur के पैर अपराध की दुनिया की तरफ ही मुड़ गए और एक बार अपराध की दुनिया की तरफ subhash thakur ने रुख किया, उसके बाद कभी मुड़कर नहीं देखा। उसी दौरान उसकी मुलाकात हुई दाऊद इब्राहिम से। दाऊद इब्राहिम वही अपराधी है जो भारत के लिए मोस्ट वांटेड है और उन्नीस सौ बयानबे के मुंबई दंगों के लिए, धमाकों के लिए सबसे ज़्यादा जिम्मेदार अपराधी है। दाऊद इब्राहिम उस वक्त कोई बड़ा अपराधी नहीं था, लेकिन subhash thakur का नाम बड़ा हो चुका था। वो छोटे मोटे अपराध करने के बाद बड़ी बड़ी हत्याएं और बड़े बड़े कांड करने लगा था, जिसके बाद मुंबई पुलिस समेत दूसरे राज्यों की पुलिस भी उसको तलाशती थी। इसी बीच जब दाऊद इब्राहिम से उसकी मुलाकात हुई तो इनका गैंग बढ़ने लगा। गैंग बढ़ते बढ़ते इतना बड़ा हो गया कि ये लोग वसूली, हत्या, रंगदारी, इसके अलावा हत्या और अपहरण जैसी बड़ी बड़ी वारदातें मुंबई और आसपास के राज्यों में करने लगे। पुलिस की नाक में दम हो चुका था और वो चाहते थे किसी भी सूरत में ये नेक्सस टूटे, लेकिन इन दोनों के बीच की गहरी दोस्ती टूटने का नाम नहीं ले रही थी। लेकिन पुलिस या किसी की भी योजना काम आई एक बार तब जब इन दोनों के बीच में दूरियां पैदा होना शुरू हो गई। साल उन्नीस सौ बयानवे में जब मुंबई में ब्लास्ट हुए, जिसमें दाऊद इब्राहिम का सीधे नाम आया, उसके बाद बहुत से लोगों ने दाऊद इब्राहिम से किनारा कर लिया। उनमें से subhash thakur, छोटा राजन और दूसरे कई अपराधी थे जिन्होंने साफ तौर पर कह दिया कि अब वो दाऊद इब्राहिम के साथ नहीं है। हालांकि इन लोगों का साम्राज्य तब भी इतना बड़ा था कि ये लोग बदस्तूर अपराध करते रहे। दाऊद इब्राहिम का साथ छोड़ने से पहले वो सबसे ज़्यादा करीबी था दाऊद इब्राहिम का, क्योंकि दाऊद इब्राहिम ने ही उसकी शरण में रहते हुए अपराध सीखा था। लेकिन धीरे धीरे दाऊद इब्राहिम का नाम बड़ा होने के बाद subhash thakur ने उससे दोस्ती कर ली थी। एक बार दाऊद इब्राहिम के बहनोई को अरुण गवली के गैंग ने मुंबई में गोली मार दी। उस हत्या का बदला लेने के लिए जिम्मेदारी दाऊद इब्राहिम ने subhash thakur और छोटा राजन पर दी और इस जिम्मेदारी के मिलने के बाद जो शूटर इसमें शामिल था उसकी हत्या के लिए लगातार ये लोग कोशिश करने लगे, लेकिन शूटर की तबीयत खराब थी और उसको मुंबई के जेजे अस्पताल में भर्ती किया हुआ था, जहां 20 से 25 पुलिस वाले हर वक्त उसके पहरे में रहते थे। बावजूद इसके तय ये किया गया कि किसी भी सूरत में इसे मारा जाना है और जब तक मारा नहीं जाएगा तब तक दाऊद का बदला नहीं पूरा होगा। इसी विचार के साथ दाऊद इब्राहिम के ये दोनों लोग subhash thakur और छोटा राजन ए के फोर्टी सेवन और नाइन एम एम के पिस्टल के साथ अस्पताल पहुंचे और वहां ताबड़तोड़ गोलियां चला करके उस शख्स की अस्पताल के भीतर ही हत्या कर दी। बताया जाता है कि उस वक्त 500 गोलियां चलीं और उसमें 10 लोगों की मौत हुई। हालांकि इससे पहले ए के फोर्टी सेवन का मुंबई के अपराध के इतिहास में कभी इस्तेमाल नहीं हुआ था। यह पहला मौका था जब subhash thakur ने अपने साथी के साथ मिलकर मुंबई में ए के फोर्टी सेवन से गोलियां बरसाई थी। मुंबई के अपराध के इतिहास में माना जाता है कि subhash thakur ने ही गैंगवार जैसे अपराध की शुरुआत की। शुरुआत में सारे गैंग अपने अपने काम करते थे, कोई एक दूसरे में दखल नहीं देता था। लेकिन पहली बार ऐसा हुआ कि subhash thakur के किसी काम में दूसरे गैंग के लोगों ने दखल दी, जिसके बाद उसने अपने साथियों के साथ मिलकर मुंबई के एक बीच पर पूरे पूरे गैंग को खत्म करने का काम किया, जिसके बाद गैंगवार मुंबई में शुरू हुई और पहली बार ही ए के फोर्टी सेवन का इस्तेमाल भी subhash thakur ने मुंबई में जेजे अस्पताल में दाऊद इब्राहिम के बहनोई की हत्या का बदला लेने के लिए इस्तेमाल की। मुंबई में जब दाऊद का गैंग बढ़ रहा था उस वक्त subhash thakur सर्वे सर्वा था, लेकिन धीरे धीरे दाऊद इब्राहिम ने अपराध का ऐसा साम्राज्य खड़ा किया कि subhash thakur का नाम पीछे छूट गया। उन्नीस सौ बयानबे के बम ब्लास्ट में दाऊद इब्राहिम का नाम आने के बाद पूरी दुनिया में दाऊद इब्राहिम का नाम चर्चित हो गया। लेकिन हकीकत ये थी कि दाऊद इब्राहिम को अपराध सिखाने वाला, अपराध के तौर तरीके और उसकी तकनीक सिखाने वाला subhash thakur ही था। पूर्वांचल का वही mafia don जिसके बगैर आज भी पूर्वांचल में राजनीतिक हलचल नहीं होती है। फिलहाल subhash thakur fatehgarh जेल में बंद है और वहां से उसका साम्राज्य चलता है। बताया जाता है fatehgarh जेल में मिलने के लिए मुंबई और दूसरे राज्यों से भी कई उसके नेटवर्क के लोग आते हैं, लेकिन अधिकारी उसमें कभी दखल नहीं देते। जिससे subhash thakur मिलना चाहता है सिर्फ वही लोग उससे मुलाकात कर सकते हैं।
और subhash thakur जेल के भीतर से भी अपना नेटवर्क बखूबी चला रहा है। उसके पास न सिर्फ लोगों का पूरा नेटवर्क है बल्कि तकनीक भी वो खूब अच्छे से इस्तेमाल करना जानता है और ये सब चीज़ें उसको जेल के भीतर ही किसी न किसी तरीके से मुहैया होती हैं। कई बार अधिकारियों ने जांच करने की कोशिश की, उसको रोकने की भी कोशिश की, लेकिन हमारी जानकारी के मुताबिक वो अपने मंसूबों में कामयाब नहीं हो सके, क्योंकि subhash thakur ही वो ऐसा नाम है जो पूरे उत्तर प्रदेश में पूर्वांचल का ऐसा चेहरा है जो साल दर साल अपराध के इतिहास में अपना साम्राज्य चलाता आ रहा है। आप यकीन करें या ना करें, लेकिन पूर्वांचल के आज तक जितने भी माफिया हुए, चाहे वो mukhtar ansari हो, Atique Ahmed हो, ब्रजेश सिंह हो या कोई और बड़ा अपराधी जिसका नाम चर्चा में रहा है, लेकिन किसी ने भी सीधे सीधे subhash thakur से दुश्मनी मोल नहीं ली। माना यह भी जाता है कि ब्रजेश सिंह के माननीय बनने से पहले अपराध की दुनिया में जो भी वर्चस्व कायम था उसके पीछे भी subhash thakur का ही हाथ था। ब्रजेश सिंह ने कई ऐसे मामलों में दखलंदाजी की, अपराधों का अंजाम दिया जिसमें subhash thakur का पूरा पूरा सपोर्ट रहा। फिलहाल अभी subhash thakur कई ऐसे मामलों में शामिल है जो कि जेल के भीतर से ही नेटवर्क चलाते हैं। subhash thakur के बारे में यह भी कहा जाता है कि अभी भी मुंबई के अंडरवर्ल्ड में उसका दबदबा कायम है। दाऊद इब्राहिम के विरोधी उसके साथी हैं और दाऊद इब्राहिम के साथ के लोग उसके दुश्मन हैं, इसलिए उसको मारने और उसको नेस्तनाबूद करने की भी कोशिश लगातार चलती रहती है। इसीलिए subhash thakur ने आखिरी बार जब जेल में एप्लीकेशन दी और उसको कोर्ट में सबमिट किया तो उसमें साफ तौर पर कहा कि उसको पेशी के दौरान लाने के लिए बुलेट प्रूफ जैकेट दी जाए। हालांकि कोर्ट ने उसकी ये दलील नहीं मानी और उसको अभी फ़िलहाल जेल में ही रखा गया है। लेकिन बताया जाता है कि जेल में एक बड़ी सी बैरक में उसका पूरा दरबार लगता है, जिसमें जेल के अंदर बंद रसूख वाले मजबूत अपराधियों का जमावड़ा होता है, जहां subhash thakur के कहे हुए काम को अंजाम देने का काम भी होता है और उसी के कहे अनुसार पूरे जेल का सिस्टम चलता है। भले ही ये सच्चाई ना हो या इसमें कुछ सच्चाई हो, लेकिन हकीकत यह है कि subhash thakur अपराध की दुनिया में इतना बड़ा नाम है कि उससे कोई सीधे सीधे दुश्मनी मोल नहीं लेना चाहता, यहाँ तक कि पुलिस और प्रशासन भी। इसीलिए उसका न सिर्फ काम बदस्तूर चलता रहता है बल्कि नेटवर्क भी जेल के भीतर से फल फूल रहा है। भले ही उसको उम्र कैद की सज़ा हुई हो, लेकिन वो अपने अपराध के धंधे को अब तक वहीं से चला रहा है और शायद अगर शासन प्रशासन ने कोशिश गंभीर तरीके से नहीं की तो शायद ये आगे भी चलता रहेगा। तो पूर्वांचल के फूलपुर से एक ऐसे डॉन की कहानी जिसको दाऊद इब्राहिम अपना गुरु मानता था, जिसने सबसे पहले ए के फोर्टी सेवन का इस्तेमाल अपराध के लिए किया और जेल के भीतर से ही अपना साम्राज्य चलाता है। हत्या के लिए उसने जे जे अस्पताल के भीतर दस लोगों को मार दिया, भरी सुरक्षा के बीच। हम बात कर रहे थे subhash thakur की, जो कि इस वक्त यूपी के सेंट्रल fatehgarh जेल में बंद है। और अगले हफ्ते हम बताएंगे किसी एक ऐसी ही चर्चित हस्ती के बारे में जिसने अपराध की दुनिया में, जराइम की दुनिया में या राजनीति की दुनिया में अपना दबदबा, अपना रसूख सालों साल तक कायम रखा। क्या है उसके हालात, अगली बार देखिएगा। तब तक आप देखते रहिए UP Tak। आपसे फिर होगी मुलाकात। नमस्कार।